Hello friends, welcome back to our channel online GS by Diwakar and this is Satyam Parmar. तो इसमें हम देख रहे थे झारखंड पीजीटी जो 2017 में हुआ था उसके क्वेश्चन हम इसमें डिस्कस कर रहे थे, जिसके हमने 25 क्वेश्चन देख लिए थे, उसके आगे हम आज डिस्कस करेंगे। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल आपको ऑफिशियल जो चैनल है online GS by Diwakar, वहाँ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर लें, वहाँ से पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, अगर आपको हमारा ऐप डाउनलोड करना है, ऐप डाउनलोड के लिए आप GS by Diwakar sir नाम से सर्च करेंगे प्ले स्टोर पर जाके, वहाँ से आपको ऐप मिल जाएगा, ऐप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से, और आपको सभी कोर्सेज बैचेज वहाँ से मिल जाएंगे। अगर आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है, व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप इस नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ से आपको व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लिया जाएगा। और आज पाँच अगस्त हमारे जो टेस्ट सीरीज़ की लास्ट डेट है वो आप देख सकते हैं। अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप आज से ज्वाइन कर सकते हैं, पाँच अगस्त इसकी लास्ट डेट रखी गई है, तो अगर आपको ज्वाइन करना हो तो अभी भी आप कर सकते हैं। ठीक है, ये लेक्चर थोड़ा सा लंबा हो जाएगा क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि हम जो एक्सप्लेनेशन इसमें दी गई है वो भी इसमें कंप्लीट कराते चलें, तो लेक्चर लंबा हो जाएगा। लास्ट तक इसको देखें, बने रहें, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा क्योंकि जो अठारह अगस्त से आपको झारखंड पीजीटी प्रस्तावित होने वाला है उसके लिए ये काफ़ी मददगार रहेगा। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। पच्चीस क्वेश्चन कल हमने इसमें कर लिए थे, उसके आगे हम अब देखते हैं। बड़ी संख्या में समशीतोष्ण चक्रवात कहाँ आते हैं? तो वो आते हैं आपके उत्तरी अटलांटिक महासागर में बड़ी संख्या में देखने को मिलते हैं। इनकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। बड़ी संख्या में समशीतोष्ण चक्रवात उत्तरी अटलांटिक महासागर में देखने को मिलते हैं आपको। मध्य अक्षांशों में निर्मित होते हैं। कैसे होते हैं? मध्य अक्षांशों में बनते हैं। वायु विक्षोभ के केंद्र में ये क्या होता है? केंद्र में इनका दाब कम होता है तथा बाहर की ओर इनका अधिक दाब होता है, इसलिए इनको क्या बोलते हैं? शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात भी इनको कहते हैं। इन चक्रवातों को लहर चक्रवात या फिर विक्षोभ भी कहते हैं। इनका निर्माण दो विपरीत स्वभाव वाली यानी कि एक तरफ से ठंडी वायु तथा दूसरी तरफ से गर्म जो हवा मिलने के कारण इनका निर्माण होता है। इनका क्षेत्र होता है पैंतीस डिग्री से पैंसठ के बीच में इनका क्षेत्र माना जाता है। ये आप देखेंगे पृथ्वी हो गई, इसके जो पैंतीस के बीच में ये जो है आपका शीतोष्ण चक्रवात वाला क्षेत्र हो जाएगा। पैंतीस से पैंसठ के मध्य अक्षांशों के बीच दोनों गोलार्धों में इसका निर्माण होता है। शीतोष्ण चक्रवात उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी उत्तर पूर्व तटीय भाग के पास उत्तरी अटलांटिक महासागर के उत्तर पश्चिमी भाग में, यानी कि ये उत्तरी अटलांटिक महासागर है आपका, इसके उत्तर पश्चिमी भाग से ये प्रारंभ होता है तथा पर पूरब की ओर ये चलते हैं।
पछुआ हवाओं के प्रभाव के कारण ये पूरब की दिशा में अग्रसर होते हैं। कौन सी हवा के कारण चलते हैं ये, तो ये भी पूछा जा सकता है, तो आप ध्यान रखेंगे पछुआ हवाएं जो चलती हैं उनके कारण ये पूरब दिशा की ओर अग्रसर होते हैं तथा जो पश्चिमी यूरोप के तटीय भाग हैं वहाँ तक ये पहुँच जाते हैं और वहाँ पे जाके ये समाप्त हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता दर में झारखंड का कौन सा स्थान रहा है? तो झारखंड का स्थान रहा था आपका बत्तीसवां। इसके साथ में और देख लेते हैं बत्तीसवां स्थान रहा था। झारखंड के सर्वाधिक जो साक्षरता वाले जिले हैं उन्हें देख लेते हैं। झारखंड स्पेशल है तो इसके झारखंड से जितने भी क्वेश्चन हो जाएं वो आप जरूर देखें। रांची का था, रांची में छिहत्तर पॉइंट जीरो छः परसेंट था। पूर्वी सिंहभूम इसमें पिचहत्तर पॉइंट फोर नाइन परसेंट। धनबाद है, धनबाद में आपका चौहत्तर पॉइंट पाँच दो परसेंट था तथा रामगढ़ का तिहत्तर पॉइंट एक सात परसेंट है। झारखंड के जो पाकुड़ जिले है, पाकुड़ जिला है, वहाँ पर सबसे कम साक्षरता देखने को मिली थी जो कि अड़तालीस पॉइंट आठ दो परसेंट देखने को मिली थी। ठीक है, चलिए और देखते हैं। The great basin desert जो रेगिस्तान है किस देश में स्थित है? देखिए रेगिस्तान दो तरह के होते हैं, ठंडे रेगिस्तान एवं गर, जो गर्म रेगिस्तान है। तो ये द ग्रेट बेसिन जो डेजर्ट है वो आपका कैसा है? ठंडा रेगिस्तान है। संयुक्त राज्य अमेरिका में देखने को मिलता है ये। ग्रेट बेसिन डेजर्ट संयुक्त राज्य अमेरिका में पाए जाने वाला प्रमुख रेगिस्तानों में से एक है। जो ग्रेट बेसिन डेजर्ट है कहाँ पर? संयुक्त राज्य अमेरिका का एकमात्र कैसा है? ठंडा रेगिस्तान है, जहाँ अधिकांश वर्षा बर्फ के रूप में होती है। यहाँ पे जो वर्षा होती है ना वो बर्फ के रूप में होती है। मोर जो अधिक जो रेगिस्तान है आपके या फिर मरुस्थल है उनके नाम दिए गए हैं मोजाबो, मोहाबो, चिहुआहान या फिर सोनोरन मरुस्थल। गर्म मरुस्थल है, कैसे हैं ये? ये आपके गर्म मरुस्थल के नाम दिए गए हैं। रेगिस्तान मतलब होता है यहाँ पे जो बारिश होती है वो 25 सेंटीमीटर के करीब यहाँ पे बारिश देखने को मिलती है, इसीलिए इनको क्या बोला जाता है? रेगिस्तान बोला जाता है, मरुस्थल बोला जाता है। ठीक है, चलिए और देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान जानवरों के लिए आरक्षित युग्म सही है? तो इनमें एक सही बाकी तीन गलत हैं। रणथंभौर बाघ के लिए है, कार्बेट एक सींग वाले गैंडे के लिए ये गलत है, काजीरंगा भारतीय शेर के लिए गलत है, सरिस्का हाथी के लिए तो ये भी गलत है। चलिए इनका सही क्या है वो देख लेते हैं। रणथंभौर बाघ के लिए है, ठीक है, कार्बेट बाघ के लिए है, जो काजीरंगा है वो एक सींग वाले गैंडे के लिए है और सरिस्का भी आपका बाघ के लिए आरक्षित प्रदेश है। ठीक है, हुंटन द्वारा की गई पहचान के अनुसार भारत के प्रारंभिक निवासियों की कौन सी शामिल है जो प्रारंभिक पहला निवासी माना जाता है? हुंटन ने उनको पहला कौन रखा था? तो वो रखे थे आपके निग्रिटोज। निग्रिटोज के बारे में देख लेते हैं। भारत के जो प्रारंभिक निवासी थे निग्रिटोज थे। निग्रिटो विश्व की सबसे प्राचीन मानव प्रजाति मानी जाती है। कैसी है? सबसे प्राचीन है। ये अपने उद्गम स्थल से सबसे पहले यही प्रजाति स्थानांतरित हुई थी। जो इनका उद्गम स्थल था, इन्होंने अपनी जगह छोड़ी थी। क्यों छोड़ी थी? क्योंकि जो अन्य जातियां थीं उन लोगों की वजह से इन्होंने अपनी जगह स्थानांतरित की। बाहर की ओर उन्होंने कदम हटाए, जाने महाद्वीपों के छोरों तक ये पहुंच गई। कहाँ? अन्य महाद्वीप जो और भी महाद्वीप थे वहां तक ये पहुंच गई। इनका कद कैसा होता था? इनके जो स्ट्रक्चर था वो था छोटा, इनका कद होता था। चॉकलेटी या फिर इनका जो कलर होता था वो काला होता था। चौड़ी और इनकी अधिक चपटी नाक होती थी। आगे की ओर इनका निकला हुआ जबड़ा होता था, मोटा होता था तथा छल्लेदार जो गुत्थे हुए बाल होते हैं इनके वो होते थे। अधिक पतला इनका एवं लंबा सिर होता था। निग्रिटो लोग सामान्य की पहचान है। कैसे हैं ये? सामान्य की पहचान है। इस प्रजाति के लोग भारत के अंडमान द्वीप समूह में अभी भी देखने को आपको मिल जाएंगे। जो भारत का अंडमान द्वीप समूह है वहाँ पे अभी भी आपको निग्रिटोज लोग देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए और देखते हैं। विश्व बैंक देशों के वर्गीकरण के लिए तीन मापदंडों का प्रयोग करता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक नहीं है? यानी कि इनमें से तीन मापदंड हैं, एक नहीं है, तो वो हो जाएगा आपका राजनीतिक स्थिरता। इससे विश्व बैंक को मतलब नहीं है, ये तो कॉमन सेंस वाली भी बात है। विश्व बैंक द्वारा देशों के वर्गीकरण के लिए आय समूह, प्रति व्यक्ति आय, भौगोलिक क्षेत्र तथा परिचालन ऋण श्रेणियों को सम्मिलित किया जाता है, जबकि जो राजनीतिक स्थिरता है इससे सम्मिलित नहीं किया जाता है। इससे विश्व बैंक को कोई मतलब नहीं है, ये तो घरों में ही चलती है, बाहर चलती है। निम्नलिखित में से किस राज्य में बौद्ध आबादी सबसे ज़्यादा है? तो बौद्ध आबादी सबसे ज़्यादा आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र फर्स्ट नंबर पर नहीं है क्योंकि ये ऑप्शन दिए गए हैं, इन सब में महाराष्ट्र में है सबसे ज़्यादा है। बाकी के फर्स्ट नंबर पर देख लेते हैं, शीर्ष जो पांच राज्य हैं उनको देख लेते हैं बौद्ध वाले। जो जनगणना 2011 में हुई थी उसके अनुसार देश में बौद्ध धर्मावलंबियों की कुल आबादी कितनी है? चौरासी लाख है। कितनी है? चौरासी लाख है। जनसंख्या की दृष्टि से ये देश में कितने पांचवें स्थान पर है। पांचवें स्थान पर आपको बौद्ध देखने को मिलेंगे। शीर्ष बौद्ध जनसंख्या वाले पांच राज्य हैं वो हैं आपके सिक्किम। सिक्किम में सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे सत्ताईस पॉइंट तीन नौ परसेंट। अरुणाचल प्रदेश इसमें ग्यारह पॉइंट सात सात परसेंट देखने को मिल जाएंगे। मिजोरम में आठ पॉइंट पाँच एक परसेंट तथा महाराष्ट्र में है आपका कितना परसेंट है? पाँच पॉइंट आठ एक परसेंट तथा त्रिपुरा में हो गया आपका तीन पॉइंट एक एक परसेंट। तो इसमें जो ऑप्शन दिए गए थे उनमें महाराष्ट्र सबसे शीर्ष में था, इसलिए महाराष्ट्र को सही टिक किया गया है। ठीक है, चलिए और देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन मानव भूगोल के संबंध में सही जो नहीं है, तो वो हो जाएगा मानव भूगोल में आपका व्यवहारिक भूगोल मानव भूगोल के अंतर्गत ही आएगा। सांस्कृतिक भूगोल है वो भी आपका मानव भूगोल के अंतर्गत आएगा तथा भावनात्मक भूगोल ये भी आपका मानव भूगोल के अंतर्गत आएगा। बस ये हो गया गृह भूगोल, ये मानव भूगोल के अंतर्गत नहीं आएगा। तो जब मानव भूगोल के सामाजिक भूगोल क्षेत्र के अंतर्गत व्यवहारिक भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल तथा चिकित्सा भूगोल, अन्य भावनात्मक भूगोल, लिंग भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल आदि सभी को सम्मिलित किया जाता है किसके अंतर्गत? मानव भूगोल के अंतर्गत। जबकि जो गृह भूगोल है वो मानव भूगोल के अंतर्गत सम्मिलित नहीं किया जाता, क्योंकि मानव भूगोल के अंतर्गत उनको जो मानव के जीवन को प्रेरित करते हैं या फिर जीवन से संबंधित होते हैं उनको इसमें ऐड किया जाता है। तो ये हो गए आपके मानव भूगोल से संबंधित। तो ये हो बी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, गृह भूगोल मानव भूगोल से संबंधित नहीं है। ठीक है, चलिए और देखते हैं। यूरेनियम के भंडार के संदर्भ में सबसे ज़्यादा संपन्न दो भारतीय राज्य निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो वो हो गए आपके झारखंड और आंध्र प्रदेश। ये आपके सबसे संपन्न राज्य माने जाते हैं। चलिए इनकी एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। यूरेनियम के भंडार के संदर्भ में सबसे ज़्यादा जो संपन्न राज्य हैं वो हो गए आपके झारखंड और आंध्र प्रदेश। झारखंड में यूरेनियम का जो भंडार है सिंहभूम जनपद, और आंध्र प्रदेश का कौन सा है वो लंबापुर या फिर नलगोंडा, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा अन्य जो हो गए हिमाचल प्रदेश का कुल्लू जिला, उत्तराखंड के देहरादून और केरल के तट की जो मोनाजाइट बालू में यहाँ पे यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं। इनमें से uranium corporation of India limited UCIL इसको बोला जाता है, द्वारा झारखंड के जादूगोड़ा, नारवा पहाड़, डोमिया सियात, मेघालय की खदानों से यूरेनियम निकाले जाते हैं। किसकी मदद से निकाले जाते हैं? तो वो हो गया आपका uranium corporation of India limited, इसकी मदद से निकाले जाते हैं। मेघालय की खदान है डोमिया सियात, इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर सेशन अच्छा लगे तो इसको लाइक भी करते जाइए और शेयर भी कीजिए, क्योंकि और भी फ्रेंड्स को आपके फ़ायदा हो। 2015 से 16 में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का सबसे बड़ा रेशम उत्पादक राज्य है? तो वो हो जाएगा आपका झारखंड, सबसे बड़ा रेशम का उत्पादक राज्य है ये। 2015 से 16 में झारखंड भारत का सबसे बड़ा जो रेशम उत्पादक राज्य था। इसमें क्या था, वर्तमान समय में कच्चा रेशम का उत्पादन करने वाले प्रमुख राज्य कौन कौन से हो गए? कच्चा रेशम का पहले पे हो जाएगा आपका कर्नाटक, दूसरे पे हो जाएगा आपका आंध्र प्रदेश, तीसरे पर असम हो जाएगा, फोर्थ पर हो जाएगा आपका तमिलनाडु तथा पांचवें पर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल और छठवें पर हो जाएगा झारखंड। ये राज्य हो गए कब? ये तो 2015 से 16 का डेटा पूछा गया था, लेकिन अभी जो करंट स्थिति है वो आपकी ये है, तो ये आप नोट कर लें, अभी अपनी किसी नोट्स में रिवाइज कर लें।
चलिए और देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है? तो वो इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर आपका एस बी एस एस नहीं है, क्योंकि statistical package for the social science ये इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर नहीं है। इस सॉफ्टवेयर का जो इस्तेमाल होता है, प्रयोग होता है, वो सांख्यिकी डाटा के मूल्यांकन के लिए होता है। तो जबकि जो इरेडास दिया गया earth resource data analysis system या फिर MATLAB matrix laboratory N B the environment visualisation image, इनका जो प्रोसेसिंग है वो कैसा है, इमेज प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, छोड़ के किसको, एस पी एस एस को, ठीक है। चलिए और देखते हैं, पानी के नीचे की जो पर्वत होती है रिज, इनको कटक भी बोला जाता है, इनको लोमोनोसॉफ रिज कहा जाता है। कौन से महासागर को विभाजित करती है? तो लोमोनोसॉफ कौन से महासागर को विभाजित करती है? तो ये हो गई आपकी आर्कटिक महासागर को ये विभाजित करती है। पानी के नीचे जो पर्वत यानी कि जो पानी होता है आपका समुद्र में, यहाँ पे एक पर्वत देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे भी आपके उसी तरह से जो पृथ्वी में हलचल होती है उसी तरह से यहाँ पे ज्वालामुखी आते हैं और अन्य सभी क्रियाएं पानी के अंदर भी होती रहती हैं, तो इनके कारण यहाँ पे पर्वत बन जाते हैं। पर्वत बनते हैं तो उन्हीं को बोला जाता है रिज। तो इनमें लोमोनोसोव रिज है वो आर्कटिक महासागर को विभाजित करती है। यह रिज जो आर्कटिक महासागर में महाद्वीपीय क्रस्ट का कैसा है, महाद्वीपीय क्रस्ट का एक असामान्य पानी के नीचे का रिज है। कैसा पानी के नीचे का रिज हो गया, जो कनाडा के आर्कटिक द्वीप समूह के एलेसमरे द्वीप के समुद्र के मध्य में, कौन सा द्वीप है ये, एलेसमरे द्वीप के समुद्र के मध्य में भाग में जो न्यू साइबेरिया द्वीप के बीच में फैला है। किसके मध्य में फैला हुआ है ये, एलेसमरे द्वीप तथा न्यू साइबेरिया द्वीप के मध्य फैला हुआ है ये। आर्कटिक बेसन को किससे, यूरेशियन बेसन में ये विभाजित करता है। ये इसका काम हो गया लोमोनोसोव का, ठीक है। चलिए और देखते हैं, इनमें से कौन सा बफर राज्य नहीं है? तो बफर राज्य आपका हो गया अर्जेंटीना, आपका कोई बफर राज्य नहीं है। बफर राज्य किसको बोला जाता है? जैसे कोई दो बड़े स्टेट हो गए या फिर बड़े जो देश हो गए, उनके बीच में कोई एक छोटू सा देश है वो फंसा हुआ है, तो इसको बोलते हैं बफर स्टेट। जैसे कि आप देखेंगे इंडिया एंड चीन के बीच में फंसा हुआ है कौन सा, नेपाल, इनको बफर स्टेट बोला जा सकता है। जैसे देखो अर्जेंटीना बफर राज्य स्टेट नहीं है, जबकि जो बेल्जियम, नेपाल और मंगोलिया बफर राज्य हैं। बफर राज्य उन राज्यों को कहते हैं जो दो बड़े शक्तिशाली राज्यों के बीच होते हैं। एक छोटा राज्य अवस्थित होता है, जैसे कि जर्मनी और फ्रांस के बीच में कौन स्थित है, बेल्जियम एक छोटा सा देश है, वो इनके बीच में फंसा हुआ है, तो ये हो गया बफर स्टेट। भारत और चीन के बीच में नेपाल फंसा हुआ है, तो ये हो गया बफर स्टेट में आ जाएगा। और चीन और रूस के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा मंगोलिया, तो ये भी आपका बफर स्टेट में मिल जाएगा। जबकि जो अर्जेंटीना है वो सेपरेट देश है, ये किसी के बीच में कुछ फंसा हुआ नहीं है, तो ये बफर स्टेट नहीं होगा, ठीक है। चलिए और देखते हैं, कपास की खेती के लिए निम्नलिखित जलवायु परिस्थितियों में किसकी आवश्यकता अधिक होती है? तो इसमें कम तापमान उच्च वर्षा या फिर कम तापमान कम वर्षा, उच्च तापमान या फिर उच्च वर्षा, उच्च तापमान या फिर कम वर्षा। डी ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा, उच्च तापमान चाहिए इसको, लेकिन इसकी वर्षा कम चाहिए। चलिए डिटेल एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं इसकी। जो कपास की खेती होती है उसके लिए उच्च तापमान एवं कम वर्षा की आवश्यकता होती है। कपास कैसा है? एक उष्ण एवं उपोष्ण जलवायु का पौधा है जो खरीफ की फसल के अंतर्गत आता है। तो पूछ लिया जा सकता है कि कपास की जो फसल होती है वो कैसी होती है, तो ये होती है खरीफ की फसल होती है। इसके लिए 21 डिग्री से 30 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच औसत तापमान अच्छा रहता है। पकते समय इसका तापमान 26 डिग्री से अधिक नहीं होना चाहिए तथा 18 डिग्री से कम नहीं होना चाहिए, नहीं तो इनका अच्छे से पकाव नहीं होगा, फसल अच्छी नहीं होगी और पाला इनको हानिकारक कर सकता है। जो पाला फ्रॉस्ट पड़ता है वो नहीं होना चाहिए। 50 सेंटीमीटर से 75 सेंटीमीटर की वर्षा इनके लिए काफ़ी लाभदायक मानी जाती है, लेकिन पचहत्तर सेंट पचासी सेंटीमीटर से अगर वर्षा अधिक हुई तो इनके लिए हानिकारक मानी जाती है। मिट्टी इनके लिए जो सुइटेबल मानी गई है वो गहरी काली मिट्टी एवं भारी जो दोमट मिट्टी है वो उपयुक्त मानी गई है। जल भराव इनके लिए नहीं होना चाहिए, जो जल भराव हो जाता है तो उससे इनकी फसल क्या है मारी जाती है, तो ये इनके लिए हानिकारक है। चलिए और देखते हैं। शहरों के कार्यात्मक वर्गीकरण के लिए किसने प्रयास किया था? तो वो किया था आपका नेल्सन ने। कब किया था? 1955 में इन्होंने प्रयास किया था। तो चलिए देखते हैं इसके डिटेल एक्सप्लेनेशन। शहरों का कार्यात्मक वर्गीकरण करने के लिए प्रयास होवर्ड नेल्सन ने किया था। पूरा नाम इनका था होवर्ड जे नेल्सन, इन्होंने किया था। इनका नाम कभी-कभी एच जे नेल्सन से लिख के आ जाता है, तो वो भी आप याद रखिएगा। उन्होंने 1955 में अमेरिकी नगरों के किसके? अमेरिकी नगरों के कार्यात्मक सेवा वर्गीकरण के अधिक विकसित एवं तार्किक योजना प्रस्तुत की। तो ये भी पूछा जा सकता है कहाँ के नगरों का इन्होंने वर्गीकरण किया था, तो अमेरिकी नगरों का इन्होंने वर्गीकरण किया था, जो कि किस पर आधारित था? मानक विचलन पर यह आधारित था। उन्होंने अपने अध्ययन में नौ बृहद सेवा समूहों का चयन किया। कितने का किया था? नौ बृहद जो बड़ी सेवा समूह थे उनका चयन किया था। कौन कौन से सेवा समूह थे उनको देख लेते हैं। खनन था, विनिर्माण था, परिवहन एवं संचार था, थोक व्यापार, फुटकर व्यापार, वित्त बीमा एवं संपत्ति, व्यक्तिगत जो सेवाएँ चाहिए एवं व्यापारिक व्यावसायिक सेवाएँ, लोक एवं प्रशासन सम्मिलित इन्होंने किया था। नौ जो बृहद सेवा समूह थे इन्होंने इसमें कार्यात्मक प्रदेश में इनको रखा था। नेल्सन के जो अतिरिक्त थे उन्होंने भी, नेल्सन के अलावा और लोगों ने भी कार्यात्मक प्रदेश में इनको बांटा। उनका नाम आता है जॉन वेब, अलेक्जेंडर मटीला एवं थॉमसन आदि विद्वानों के नगरों के कार्यात्मक वर्गीकरण का यहाँ पे प्रस्तुत किया था।
चलिए और देखते हैं। कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार जो ध्रुवीय जलवायु को किस अक्षर द्वारा नामित किया गया था? तो ध्रुवीय जलवायु वो होगी आपकी ई से उन्होंने नामित किया था। जो कोपेन थे इन्होंने पांच अक्षर दिए थे, जो कैपिटल लेटर दिए थे A B C D E, इन्होंने पांच अक्षर से किसको बांटा था, जो जल वर्गीकरण किया था अपने जलवायु प्रदेशों को। तो उन कौन कौन से प्रदेश थे वो देख लेते हैं। इनके फिर उन्होंने सब प्रदेश भी रखे थे। तो एक को इन्होंने नाम किया था उष्णकटिबंधीय प्रदेश दिए थे, जहाँ पे क्या होता है सभी महीनों का जो औसत तापमान होता है वो 18 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। बी में उन्होंने शुष्क जलवायु प्रदेशों को रखा था, जहाँ पे वर्षा की तुलना में क्या होता है बाष्पीकरण अधिक हो जाता है। सी में उन्होंने रखा था, ऐसे आप चलते जाएंगे इक्वेटर से लेकर के, ए हो गया, फिर बी हो जाएगा, सी हो जाएगा, डी हो जाएगा और पोलर पे हो जाएगा आपका ई। तो जो सी में रखा था उन्होंने, सी में रखा था समशीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र को रखा था। इसमें क्या होता है जो सबसे ज़्यादा ठंडे महीने का औसत तापमान है वो कितना होता है, तीन डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक होता है, किंतु 18 डिग्री सेंटीग्रेड से ये कम होता है। और जो डी में रखा था वो शीतार्द्र जलवायु रखी थी। इसमें क्या है वर्ष के सबसे ठंडे महीने का औसत तापमान कितना रहता है, तीन डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रहता है। ई में रखा था उन्होंने ध्रुवीय जलवायु पोलर जलवायु को रखा था। इसमें सभी महीनों का जो औसत तापमान है वो दस डिग्री सेंटीग्रेड से कम ही रहता है, वो बारह महीने का इन्होंने बताया था। तो इन्होंने पांच दिए थे कैपिटल लेटर्स में, इसके बाद में सब लेटर्स भी दिए थे। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के नाम से ये फेमस हैं, ठीक है। चलिए और देखते हैं। भू संतुलन की अवधारणा किसने दी थी? तो वो दी थी आपकी जे वी एयरी एवं जे प्राट, जे एच प्राट ने दी थी। इसको आइसोस्टेसी भी बोला जाता है भू संतुलन को। चलिए इनकी डिटेल एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। भू संतुलन की अवधारणा जो दी थी आपकी जे वी एयरी एवं जे एच प्राट ने दी थी। जो आइसोस्टेसी या फिर भू संतुलन कैसा है, ये एक ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका आइसोस्टेसी शब्द से ये लिया गया है, जिसका तात्पर्य क्या है, समस्थिति। इसका अर्थ है जो परिभ्रमण करती हुई यानी कि पृथ्वी जो घूमती है उस पृथ्वी पर जो उठे हुए पर्वत हैं, पठार हैं, मैदानी क्षेत्र हैं, इनमें तथा जो गहराइयों में स्थित सागर हैं, महासागर हैं आदि क्षेत्रों के मध्य क्या है, भौतिक एवं यांत्रिक स्थिरता है, यानी कि इनमें कहीं ना कहीं जुड़ाव है जिसके कारण यह संतुलन में बना हुआ है। एयरी के अनुसार जो एयरी ने बोला था कि एक जो भाग अधिक ऊंचा होगा उसका अधिक भाग सबस्ट्रेटम में डूबा होगा, यानी कि जैसे कि ये पर्वत हो गया, ये पर्वत है तो इसका ये ऊपर जितना उठा हुआ है ना तो उससे अधिक ये नीचे जितना ही इसकी पृथ्वी पर अंदर ये मिलेगा, ये इन्होंने कहा था।
एयरी ने। ठीक है, जो भाग कम ऊंचा होगा उसका कम भाग डूबा होगा, यानी कि जिसकी ऊंचाई कम हुई है उसका कम भाग नीचे दबा होगा। ये तो कहा था आपका एयरी ने। अर्थात विभिन्न स्तंभों का घनत्व कैसा होगा? बराबर होगा। जो भी इनका घनत्व है, चाहे वो पर्वत हो गया, चाहे पठार हो गया, चाहे प्लेटू हो गया, या फिर समतल मैदान हो गया, इन सब का क्या होगा? घनत्व बराबर रहेगा, एक जैसा इनका घनत्व रहेगा, परिवर्तन इसमें नहीं होगा। जबकि जो प्राट थे, प्राट ने बोला था कि उन्होंने बताया था ऊंचाई तथा घनत्व कैसा संबंध होता है, उल्टा अनुपात होता है, यानी कि अगर ऊंचाई अधिक होगी तो इनका घनत्व कम होगा, अगर ऊंचाई कम होगी तो इनका घनत्व अधिक होगा। ये बोला था आपके प्राट महोदय ने। जैसे कि ऊंचा स्तंभ कम घनत्व, नीचा स्तंभ अधिक घनत्व, ये बोला था किन्ने? प्राट महोदय ने। तो ये आप याद रखेंगे। चलिए और, और देखते हैं। निम्नलिखित तटों में से किसमें उत्तर पूर्व मानसून में वर्षा होती है? तो उत्तर पूर्व मानसून से वर्षा किसमें होती है? वो होती है आपकी कोरोमंडल तट में देखने को मिलती है। कभी कभी पर्टिकुलर नाम भी पूछ लिया जाता है तो वो हो जाएगा आपका तमिलनाडु। यहाँ पे आपको उत्तर पूर्व मानसून वर्षा देखने को मिलती है। इस, ये किस कारण होती है वो देख लेते हैं। कोरोमंडल तट जो उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा प्राप्त होती है। उत्तर पूर्वी मानसून पवनें अक्टूबर से नवंबर के बीच बंगाल की खाड़ी को पार करते समय, कैसी है ये? अक्टूबर से नवंबर के बीच में होती है। बंगाल की खाड़ी को पार करते समय नमी ग्रहण कर लेती है। जब ये हवाएं जाती हैं बंगाल की खाड़ी से होकर के, तो यहाँ से क्या नमी ग्रहण करती हैं, ऐसे चलती हैं ये हवाएं नमी ग्रहण। और ये तमिलनाडु, दक्षिणी आंध्र प्रदेश, दक्षिण पूर्वी कर्नाटक तथा दक्षिण पूर्वी केरल में कैसे झंझावती वर्षा करती हैं, खूब अच्छी खासी ये वर्षा करती हुई जाती हैं। कोरोमंडल क्षेत्र दक्षिण पश्चिम मानसून हवाओं के जो अवतलन की प्रवृत्ति देखने को मिलती है, जिससे बहुत वर्षा बहुत कम या फिर नहीं होती है। और ग्रीष्म ऋतु में तापमान ऊंचा होता है। कैसा होता है? ग्रीष्म ऋतु में इनका तापमान ऊंचा होता है। मालाबार तट, कोंकण तट, गुजरात तट में दक्षिण पश्चिम मानसून से वर्षा होती है। जो दक्षिण पश्चिम मानसून है उससे मालाबार तट में भी वर्षा हो जाती है, कोंकण में भी, गुजरात तट में भी वर्षा देखने को मिलती है। चलिए और देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देश को भारत का अधिकतम निर्यात होता है? तो वो कौन सा देश है जहाँ से भारत अधिकतम निर्यात करता है? तो वो हो गया आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। परसेंटेज देख लेते हैं। भारत का जो अधिकतम निर्यात संयुक्त राज्य अमेरिका को होता है, अप्रैल नवंबर 2022 का डेटा है। भारत का शीर्ष तीन राज्य निर्यातक देश कौन कौन से हो गए? संयुक्त राज्य अमेरिका यहाँ पे 17.8 परसेंट निर्यात हुआ था। संयुक्त अरब अमीरात यहाँ पे 7.0 परसेंट निर्यात हुआ था। नीदरलैंड में आपका 4.1 परसेंट निर्यात हुआ था। ये आपका डेटा है अभी अप्रैल 2022 का न्यू डेटा है, ऐड कर लेंगे अपने नोट्स में।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत में बुजुर्गों की आबादी का क्या प्रतिशत रहा है? तो 2011 में इनका बुजुर्गों का प्रतिशत रहा था, वो रहा था आपका 8.6 परसेंट। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार पुरुष की आबादी कितनी थी? इक्यावन पॉइंट चार सात परसेंट थी। और जबकि जो महिला की आबादी थी, महिला की थी अड़तालीस पॉइंट पाँच तीन परसेंट थी। और जो जीरो से छः वर्ष के जो आयु वाले जनसंख्या थे, बच्चे थे, उनकी थी कितनी? तेरह पॉइंट छः परसेंट। ये इनकी आबादी रखी गई थी 2011 में। डेटा आप लोग जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एक से दो क्वेश्चन जरूर आते हैं डेटा से संबंधित, ज़्यादा भी आ जाए तो भी पता नहीं है। 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या कितनी है? तो वो है आपकी 26। कौन कौन सी जन अनुसूचित जनजातियां हैं उनको देख लेते हैं। चलिए देखते हैं, झारखंड स्पेशल जरूर देख लीजिएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार झारखंड में अनुसूचित जनजातियों की जनसंख्या 26 रखी गई थी, 26.2 परसेंट है। झारखंड में कुल जनसंख्या की प्रतिशत की दृष्टि से शीर्ष पांच अनुसूचित जनजाति वाले राज्य कौन कौन से हैं? खूंटी है, खूंटी में आपको तिहत्तर पॉइंट दो पाँच परसेंट, सिमडेगा, सिमडेगा में सत्तर पॉइंट सात आठ परसेंट, गुमला है, गुमला में आपका सिक्सटी एट पॉइंट यानी कि अड़सठ पॉइंट चार चार परसेंट, पश्चिमी जो सिंहभूम जिला है वहाँ पे सड़सठ पॉइंट तीन एक परसेंट, लोहरदगा में छप्पन पॉइंट आठ नौ परसेंट है। जबकि जो न्यूनतम प्रतिशतता रखी गई है या फिर जो 2011 में न्यूनतम प्रतिशतता थी अनुसूचित जनजातियों की, वो थी कोडरमा में, कोडरमा में जीरो पॉइंट चार नौ परसेंट पहले नंबर पर आ जाएगा आपका, किसमें? न्यूनतम में। चतरा में रखी गई थी छः पॉइंट तीन सात परसेंट, हजारीबाग में सात पॉइंट जीरो दो परसेंट और धनबाद में आठ पॉइंट छः आठ परसेंट एवं पलामू में आपकी रखी गई थी नौ पॉइंट तीन चार परसेंट रखी गई थी। कितने? 2011 की जो जनगणना हुई थी उसके अनुसार। ठीक है, चलिए और देखते हैं। सेंसस एक बार जरूर करके जाएं क्योंकि ये पूछा ही जाता है, इससे दो से तीन क्वेश्चन आपके जरूर आएंगे, इसलिए आप सेंसस जरूर पढ़ के जाएं। कुल कमांड क्षेत्र के मामले में निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है? तो वो हो गई आपकी भाखड़ा नांगल परियोजना, जो कि बनाई गई किस पर? सतलज नदी पर बनाई गई है। चलिए इसकी डिटेल बारे में देख लेते हैं। जो कुल कमांड क्षेत्र के मामले में भाखड़ा नांगल परियोजना भारत की सबसे बड़ी बहुउद्देशीय परियोजना है, जो पंजाब, हरियाणा एवं राजस्थान राज्यों का संयुक्त उपक्रम है। कौन कौन से इसमें राज्य हैं? वो हो गया आपके पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, संयुक्त राज्यों का ये उपक्रम है, जिसका निर्माण कार्य कब पूरा हुआ था? उन्नीस में पूरा हुआ था। यह बांध सतलज नदी पर बनाया गया है। कौन सी नदी पर बनाया गया है ये? सतलज नदी पर।
यह विश्व का सबसे बड़ा एवं सीधा गुरुत्वीय बांध है। ये भी पूछा जा सकता है कैसा बांध है ये, तो ये बांध है आपका गुरुत्वीय बांध, जिसके फलस्वरूप कैसा गोविंद सागर झील बनाई गई है। कौन सी झील बनाई गई है? तो ये गोविंद सागर झील बनाई गई। दामोदर घाटी परियोजना कौन सी नदी पर बनाई गई है? दामोदर नदी पर। ये अन्य परियोजनाएं जो कि पूछी जाती हैं। नागार्जुन सागर परियोजना ये बनाई गई है आपकी कृष्णा नदी पर, तथा कृष्णा सागर, कृष्णा राज सागर परियोजना बनाई गई है आपकी, बनाई गई है कावेरी नदी पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। केम से एक भूरूप है, यह किसके साथ जुड़ा हुआ है? तो केम से जुड़ा हुआ है किसके? फ्लूवियो हिमनद की क्रिया के द्वारा जुड़ा हुआ है। केम्स होता क्या है वो देख लेते हैं। केम्स या फिर इसको अन्य नाम केम भी बोला जाता है। यह कैसी है? फ्लूवियो हिमनद क्रिया है। ये कैसी निक्षेपात्मक स्थलाकृति है जो हिमनद से बनती है। किससे बनती है? हिमनद से बनती है। निक्षेपात्मक ये स्थलाकृति है। हिमनद के अग्रभाग पर हिम के पिघलने के कारण कुछ मलबा स्थित हो जाता है, यानी कि यहाँ पे जो हिम है यहाँ पे पिघलती रहती है तो यहाँ पे मलबा स्थित हो जाता है, जिसके कारण क्या बनता है? केम बनता है। मलबा निक्षेप के ढेर के रूप में टीले के रूप में ये जमा हो जाता है। इस तरह के टीले को क्या कहा जाता है? केम कहा जाता है। केम के किनारे तीव्र ढाल वाले होते हैं। कैसे होते हैं? इनके जो ढाल होते हैं तीव्र होते हैं केम के किनारे। केम की रचना रेत तथा बजरी ग्रेवल द्वारा होती है। कैसी होती है? जो रेत होता है बर्फ में या फिर बजरी होती है, ग्रेवल होती है, उनके द्वारा इनका निर्माण होता है। अन्य निक्षेपात्मक स्थलाकृतियाँ हैं जो कि बनती हैं किससे? हिमनद से। तो वो हो गई आपकी हिमोढ़, एस्कर, ड्रमलिन, केम, कैटल, हमक, आउटवॉश हिमनद। ये कैसी हैं आपकी निक्षेपात्मक स्थलाकृतियाँ हैं। ये भी पूछा जाता है आपका कि कौन सी निक्षेपात्मक हैं तथा कौन सी अपतनात्मक स्थलाकृतियाँ हैं। तो एक बहुत क्वेश्चन इनसे एक या दो क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो आप स्थलाकृति जरूर देख के जाएं। चलिए और देखते हैं। झारखंड का निम्नलिखित में से कौन सा जिला मैंगनीज का उत्पादक है? तो सबसे बड़ा जिला है वो, वो है आपका पश्चिमी सिंहभूम। ये जिला मैंगनीज का उत्पादक है। इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। पश्चिमी सिंहभूम झारखंड का मैंगनीज उत्पादक जिला है। झारखंड में सिंहभूम के अतिरिक्त मैंगनीज चाईबासा, लिमटू, नोवा मंडी, जमदा, कलेंदा, बजरंग गुमडा, गुआ, पंसारी बुरू इत्यादि क्षेत्रों में यह पाया जाता है मैंगनीज। जो सिंहभूम है इसमें बंसाडेरा, पहाड़पुर, धनबाद, हजारीबाग, गिरिडीह इत्यादि क्षेत्रों में मैंगनीज की खानें मिलती हैं। पायरोलुसाइड जिनके मैंगनीज के अयस्क देख लेते हैं। पायरोलुसाइड हो गया, साइलोमेलिन हो गया, ब्रोनाइट मैंगनीज हो गया, ये कैसे हैं? मैंगनीज के अयस्क हो जाएंगे। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना में क्षेत्र विशेष की योजना की अवधारणा पहली बार शुरू की गई थी? तो क्षेत्र विशेष की योजना पहली बार शुरू की गई थी वो आपकी चौथी पंचवर्षीय योजना थी। इसमें क्या रखा गया था?
ये जो चौथी पंचवर्षीय योजना थी, इसमें क्षेत्र विशेष योजना की अवधारणा पहली बार शुरू की गई थी। इस योजना के प्रमुख उद्देश्य के विकास की गति को तेज करना, जो उद्देश्य था इसका, विकास की गति थी उसको तेज करना, कृषि उत्पादन में जो उतार चढ़ाव को घटना, विदेशी सहायता एवं अनिश्चितताओं के प्रभाव को कम करना। जो कृषि उत्पादन हो रहा था उनमें कई कई बार उतार चढ़ाव देखने को मिलता था तथा विदेशी जो सहायता मिलती थी उनमें क्या अनिश्चितता थी उसको कम था ये। तथा जो कमजोर और कम विकसित क्षेत्रों में अर्थव्यवस्थाएं थी उनको उत्प्रेरित करने के लिए उद्योगों के सारे देशों में फैलाना था। जो उद्योग थे अपने इंडिया, उनको सभी देशों में फैलाना था, इनको सम्मिलित किया तथा इस योजना के वार्षिक वृद्धि दर का औसत तीन पॉइंट चार प्रतिशत रहा। जो लक्ष्य कितना रखा था, पाँच पॉइंट सात परसेंट रखा था, उससे काफ़ी ये कम रहा था। कौन सा कितना परसेंट आया था ये? तीन पॉइंट चार परसेंट रहा था। ये इसका लक्ष्य आया था जो रखा था पाँच पॉइंट सात परसेंट का, ठीक है। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। सेशन कैसा लगा ज़रूर बताएं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, और जहाँ तक भी जिस ग्रुप में आप शेयर कर सको वहाँ तक इसको शेयर करें, ठीक है। कमेंट में ज़रूर बताएं, और कोई क्वेरी हो आपकी तो वो आप कमेंट कर सकते हैं, वो हम आपकी नेक्स्ट सेशन में क्लियर कर देंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।